Hey everyone, welcome back to invest with RJ. अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें and press the bell icon so that आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। सो डियर व्यूअर्स, फाइनली अभी मैंने एक वीडियो अपलोड किया है, उसको जरूर चेकआउट कीजिए। वो टेन ऐसे रिस्की स्टॉक्स हैं, अगर आप लोगों को भी रिस्क से इश्क है तो जरूर स्टॉक्स को बाई कीजिए। मैंने बहुत सारे फिल्टर लगा के बहुत पैरामीटर्स को सेट करके उस स्टॉक्स को सेलेक्ट किया है, सो जरूर आप चेकआउट कीजिए। ऐसे ऐसे स्टॉक्स हैं जिसका आपने कभी नाम भी नहीं सुना होगा, आर या पार वाले स्टॉक्स हैं, आज ऐसे सोए हुए हैं और कल इतना सूटअप करेंगे कि आपका पिछले तीन चार पाँच साल में जितना भी नुकसान हुआ वो भरपाई हो जाएगा। कोई रिकमेंडेशन नहीं है, वो स्टॉक्स आपको नुकसान भी पहुँचा सकते हैं क्योंकि स्मॉल कैप, मिड कैप और माइक्रो कैप क्वालिटी के स्टॉक हैं। सो जरूर अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से कैपिटल को एलोकेट कीजिए। मैं हमेशा बोलता हूँ, आप इस चैनल पे आए हैं ना तो आपको हमेशा जेन्युइन रिव्यू मिलेगा, ऑनेस्ट रिव्यू मिलेगा। कभी ये नहीं बोला जाएगा आपको कि ये सात रुपये का स्टॉक सात हज़ार का हो जाएगा, कभी नहीं बोला जाएगा। ऑनेस्ट रिव्यू मिलेगा, चाहे चैनल ग्रो करे या नहीं करे, ठीक है। सो आप लोग जरूर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करें तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए और औरों तक पहुँचाइए। और दोस्तों मैं आप सबसे एक और चीज़ बोलना चाहूँगा, अभी एक शेयर मैंने दो तीन दिन पहले ही अपने व्यूवर को बोला था, कॉम्प इन्फो शेयर आप लोग बाई करके चल सकते हैं। आप देख सकते हैं मोर देन फिफ्टीन परसेंट ऑफ है। जरूर वीडियो को चेकआउट कीजिए और आप जरूर प्रूफ के साथ देखिए। मैं ये नहीं बोलता आपको, अगर आपको लगे कि इस चैनल पे सही में व्यूवर्स को फायदा मिलता है, मैं बिल्कुल फंडामेंटली एनालिसिस के हार्डवर्क करता हूँ, तो मेरे चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। एक व्यूवर का कमेंट आया था कि suzlon energy पे एक वीडियो हो जाए। उनके पास ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड क्वांटिटी था, मैं नाम डिस्क्लोज नहीं करूँगा। नाइन रुपीज़ की उनके पास नाइन रुपीज़ की बाइंग थी उनकी, ठीक है। सो मैं आप लोगों से बार बार हम्बल रिक्वेस्ट है मेरा कि आप लोग ऐसे पेनी स्टॉक्स में इतने कैपिटल को एलोकेट मत कीजिए। मैं बार बार बोलता हूँ आप लोगों से, आपका पैसा सेफ रहे, यही इस चैनल का मकसद है, यही चैनल का मोटो है। अवेयरनेस फैलाना मेरा आ, मतलब मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सो चलिए देख सकते हैं करेंटली इस आ, अभी ट्रेड कर रहे हैं seven point four zero rupees पे, टेन पैसा आज अप है। सो चलिए मैं दिखा देता हूँ इसके बारे में कुछ आपको। फाइव डेज़ में चेक कर लेते हैं, टू पॉइंट एट परसेंट कुछ भी नहीं है। वन मंथ में सिर्फ फाइव परसेंट, ठीक है। सिक्स मंथ में थ्री थ्री परसेंट रिटर्न, इसने बुल मार्केट में भी ईयर टू डेट में नाइन परसेंट रिटर्न। वन ईयर का देख सकते हैं सेवेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। फाइव ईयर का देख सकते हैं फिफ्टी परसेंट स्टॉक क्रैश हो चुका है। मैक्सिमम आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट स्टॉक अपने उस लेवल पे आ गया, चार सौ पाँच सौ वाला स्टॉक सात रुपये पे आ गया। Market capital six thousand crore, mid cap quality का स्टॉक है, बोल सकता हूँ। ग्रीन एनर्जी का स्टॉक है, मतलब विंड एनर्जी टर्बाइन में काम करती है, काम तो बहुत अच्छा है इनका, नो डाउट। सो चलिए मैं देख लेता हूँ कि कंपनी में दिक्कत कहाँ है, ठीक है। आप लोगों को मैं बिल्कुल डिटेल एनालिसिस करके दिखाऊंगा। मैं सीधा ले चलता हूँ आपको, एक सेकेंड। सो देख सकते हैं suzlon energy एक बार पढ़ लेते हैं, इसके बारे में रिव्यू ले लेते हैं। Is primarily engaged in the business of manufacturing of wind turbine, अभी मैंने आपको बता दिया था generator and related to component of various capacities, ठीक है। इनका कहना है कि इतने मेगावाट की हम लोग वो एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, अच्छी बात है। मार्केट कैपिटल मैंने बता दिया आपको, करंट प्राइस सेवन पॉइंट टू फाइव पे है, बुक वैल्यू माइनस में है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड चलिए अच्छी बात है, पॉजिटिव है, रिटर्न ऑन इक्विटी मेंशन नहीं है यहाँ पे। आगे चलते हैं, कंपनी ने डेट को रिड्यूस किया है, अच्छी बात है, एक गुड साइन है। Company is expected to give good good quarter, so अच्छी बात है अगर क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा है, मैं तो हमेशा रिजल्ट में बिलीव रखता हूँ। सो चलिए मैं दिखा देता हूँ आपको। देख सकते हैं इसके पीयर्स जो है Siemens, Havells India, ABB, Crompton, भेल, हिताची एनर्जी, suzlon energy. ये कंपनी बहुत छोटी कंपनी है बट चलेगा। मैं आप लोगों को बिल्कुल डिटेल में बोलूँगा। सबसे पहले क्वार्टरली रिजल्ट पे पहुंच जाते हैं, ठीक है। यहाँ से एक आइडिया मिल जाएगा कि कंपनी क्यों रेंज बाउंड में घूम रही है। कंपनी मतलब प्राइस में कोई मूवमेंट क्यों नहीं है, दिखाता हूँ मैं आपको। देखिए सितंबर 2020 से आप देख सकते हैं सेल 732 करोड़, देन 955, बिल्कुल अच्छी बात है, इंक्रीज हो रहा है, 1136, 1142 एंड 1356, बहुत ही अच्छी बात है। एक्सपेंस देख सकते हैं, एक्सपेंस उसी प्रोपोर्शनेट में बढ़ा होगा, आ, बिल्कुल डेफिनेटली ये तो है, six twenty, eight nineteen, nine forty, nine eighty, eleven twenty three. उसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात कर लेते हैं, one thirty six, one ninety six, one fifty four, two thirty three crore. So एक बात तो का तो आइडिया मिल रहा है कि कंपनी ग्रोइंग मोड में है, यानी अगर कंपनी का अभी प्रेजेंट वो देखा जाए तो कंपनी ठीक ठाक काम कर रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन परसेंट आप देख सकते हैं फोर्टीन, सेवनटीन, थर्टीन, नाउ फिर से सेवनटीन, अच्छी बात है बहुत, ठीक है। नेट प्रॉफिट आप चेक कर सकते हैं, one one seventeen, eleven, one one seven crore का लॉस, देन फिफ्टी सेवन करोड़ की कंपनी पे लॉस है, देन ट्वेंटी टू करोड़ का लॉस कंपनी के पास, देन इलेवन करोड़ का लॉस। सो कंपनी लॉस से आ, निकल रही है, ये मैं बोल सकता हूँ। प्रॉफिट तो नहीं है लेकिन कंपनी लॉस को कम कर रही है, जो कि एक अच्छा साइन है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। इससे देखने को ये मिलता है कि कुछ आ, मतलब अभी बेचने, जिनके किसी पास भी शेयर है आप लोग बेचिए मत, कुछ दिन वेट और कर लीजिए, ठीक है। इसका एक दो क्वार्टर रिजल्ट और आप चेक कर सकते हैं। मैं पी एन एल स्टेटमेंट आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। मार्च दो हज़ार twenty thousand crore, then eighteen thousand, twenty one, फिर एटीन, ट्वेंटी, नाइनटीन, फिर देखिए यहाँ पे स्लाइटली बहुत ही ज़्यादा कम हो गया, nine thousand, then only twelve, eight one six, five zero, two nine seven three, three three four five. So company देखा आपने बिल्कुल वहीं से फॉल हुआ था कंपनी, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट इनका रेवेन्यू गिर गया था। एक्सपेंस देख लेते हैं, उसी हिसाब से प्रोपोर्शनेट में बढ़ गया होगा, थ्री एट सेवन जीरो करोड़ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट ठीक है, सेवन वन एट करोड़ है। सो अभी बेहतर कर रही है कंपनी, मार्च 2018 में अच्छा कर रही थी, उससे पहले आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा two four seven nine. So company को कम बैक करने में ये बात तो है कि टाइम लगेगा, क्योंकि कंपनी को पहले जैसा आपने रिकॉर्ड देखा, पहले बढ़िया रिकॉर्ड था कंपनी का। दोस्तों कोई भी शेयर गिरता है उसके पीछे यही रीजन होता है, लॉन्ग टर्म में हमेशा स्टॉक्स का फंडामेंटल देखा जाता है। सो आप लोग हमेशा इस चीज़ को मान के चलिए कि अगर मैनेजमेंट या कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा नहीं है तो स्टॉक डेफिनेटली गिरेगा। वो शॉर्ट टर्म में तो आप पैसा बना सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में पैसा नहीं बनता इस सब स्टॉक्स में, ठीक है। अर्निंग पर से देख सकते माइनस में, ठीक है, लेकिन अभी आगे चल के मैं दिखा देता हूँ। बैलेंस शीट एक बार चेक कर लेते हैं। रिजर्व कंपनी का माइनस में, बिल्कुल ध्यान से देखिए, कंपनी के ऊपर कर्जा भी बहुत है, ढेरों कर्जा है, सिक्सटी सिक्स फोर्टी करोड़ का कर्जा है। अदर लाइबिलिटीज आप देख सकते हैं थ्री फाइव तो असेट कंपनी के पास ठीक है सिक्स एट सेवन टू करोड़ का, अच्छी बात है ये तो। आप एक, मैं आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न पे ले चलता हूँ। प्रमोटर के पास आप देख सकते हैं लगातार प्रमोटर अपनी हिस्सेदारी को कम कर रहे हैं। सिक्सटीन पॉइंट फोर वन कंपनी के पास प्रमोटर के पास हिस्सेदारी है। एफ I S देख सकते हैं फोर पॉइंट वन जीरो, ठीक है, उन्होंने अपने स्टेक को इंक्रीज किया है। लेकिन दोस्तों उनका रिस्क एपेटाइट अलग होता है, उनका पैसा खो भी जाए तो गम नहीं पड़ेगा, लेकिन आप लोगों का पैसा सेफ होना चाहिए। एक बार मैं डी I S check कर लेता हूँ। डी I S में आप देख सकते हैं, इस चीज़ को ध्यान ध्यान से देखिए, State Bank of India, L I C, ठीक है, Bank of India, I D B I bank, बहुत बड़े, Punjab National Bank, Indian Overseas Bank, बिल्कुल जैसे जी टी एल इंफ्रा में था। सो अच्छी बात है, ये देख के थोड़ा सा होप लगता है लोगों को, लेकिन आप लोग ऐसे कंपनी से बच के रहिए, हमेशा उस कंपनी में इन्वेस्ट कीजिए जिसका ग्राफ ऊपर जाता हो, ना कि जिसका ग्राफ बिल्कुल टूट चुका हो, डाउन आ चुका हो, ठीक है दोस्तों। सो चलिए अच्छी बात है, ये तो देखने को मिल गया, इससे थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाता है कि ठीक है कंपनी में इतने बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन जुड़े हुए हैं तो हम भी रहते हैं। लेकिन आप लोग अगर ज़्यादा नुकसान में, एक तो पहली बात आप लोग इतना कैपिटल को इन्वेस्ट मत कीजिए। सो जिस किसी के पास भी ये शेयर, मैं आप लोगों से यही बोलूँगा आप होल्ड करके चलिए, अभी जिस दिन ब्रेकआउट देगा अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। एनर्जी सेक्टर में काम करती है कंपनी, सो ये कंपनी के लिए ये एडवांटेज भी पॉइंट अच्छा है, तो आप लोग इसको होल्ड करके चल सकते हैं। मैं यही बोलूँगा लॉस में ज़्यादा मत निकलिए। और इस कंपनी में फ्रेश बाइंग जिसको करनी है, एज यूजुअल मैं हमेशा बोलता हूँ आप सौ दो सौ स्टॉक खरीद सकते हैं।
ताकि वो डूब भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं, और सात रुपये का स्टॉक सौ रुपये का हो जाए तो भी अच्छी बात है। आपने देखा होगा टी टी एम एल मैंने एक बार पंद्रह रुपये पर बाई किया था, आप लोगों अभी तो ये चैनल नया है तो आप देख सकते हैं उसके बाद मैंने उसको बीस पच्चीस पे बेच दिया था, हालांकि बाद में बहुत ज़्यादा बढ़ गया क्योंकि मेरे पास क्वांटिटी ज़्यादा था। इसलिए मैं आप लोगों से हमेशा बोलता हूँ कि लेसन सीखिए आप लोग, क्वांटिटी कम रहेगा तो आप ज़्यादा हमेशा प्रॉफिट में रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, जिन किसी के पास भी ये शेयर, मैं यही बोलता हूँ आप लोगों को होल्ड करके चलिए, एक दो क्वार्टरली और रिजल्ट इसका चेक कर लेते हैं कैसा आता है। अगर क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा होगा तो डेफिनेटली स्टॉक शूटअप करेगा, स्टॉक भागेगा, ठीक है। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय।